नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। दिल्ली दंगों के आरोपी और aam aadmi party के पूर्व पार्षद Tahir Hussain को बड़ा झटका लगा है। दिल्ली हाई कोर्ट ने Tahir Hussain की याचिका को खारिज कर दिया है। आपको बता दें, Tahir Hussain ने कड़कड़डूमा कोर्ट द्वारा यूएपीए के तहत आरोप तय करने के फैसले को दिल्ली हाई कोर्ट में चुनौती दी थी और उस पर ही ये फैसला दिल्ली हाई कोर्ट की ओर से सुनाया गया है, जिसमें Tahir Hussain की याचिका को खारिज कर दिया गया है। तो Tahir Hussain दिल्ली दंगों के आरोपी हैं, जेल में बंद हैं और लगातार वो जमानत की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन जमानत एक तरफ नहीं मिल पा रही है, तो अब दूसरी तरफ उनकी याचिका को भी दिल्ली हाई कोर्ट ने खारिज कर दिया है। जस्टिस अनु मल्होत्रा ने आदेश सुनाया है। कोर्ट ने 15 नवंबर को आदेश सुरक्षित रख लिया था। अदालत ने पहले एडवोकेट नवीन मल्होत्रा, जिन्होंने Tahir Hussain का प्रतिनिधित्व कोर्ट में किया था, और फिर ईडी के वकील जोहेब हुसैन को सुना। उसके बाद इस पूरे नतीजे पर कोर्ट पहुंचा कि दरअसल जो Tahir Hussain की याचिका है उसे खारिज किया जाए। आपको बता दें, Tahir Hussain के खिलाफ इस महीने की शुरुआत में कड़कड़डूमा कोर्ट ने धारा 3 के तहत आरोप तय किए, जो धन शोधन निवारण अधिनियम 2002 की धारा 4 के तहत दंडनीय है। और अदालत ने ये बात मानी है कि Tahir Hussain का मुख्य उद्देश्य जो है वो हिंदुओं को नुकसान पहुंचाना था दिल्ली दंगों में। ये बड़ी बात कोर्ट की तरफ से कही गई और यानी जो आरोप Tahir Hussain पर लगातार लग रहे थे, उसे कोर्ट ने माना कि वो बिल्कुल सही है। Tahir Hussain जिन्होंने दिल्ली दंगों को अंजाम दिया, वो इन दिल्ली दंगों में मुख्य आरोपी रहे। वही दिल्ली दंगे जिसमें आ, कई लोगों की जान चली गई, तो कई बड़े अधिकारी जो हैं वो मारे गए थे। आ, तो इस तरह से इस दिल्ली दंगों को एक साजिश के तहत अंजाम दिया गया था, जिसमें aam aadmi party के पूर्व पार्षद Tahir Hussain शामिल थे और aam aadmi party लगातार Tahir Hussain को क्लीन चिट दे रही थी। आ, उनका ये कहना था कि दरअसल BJP जानबूझकर Tahir Hussain को फंसा रही है, लेकिन फिलहाल जिस तरह से एक के बाद एक कोर्ट की कार्रवाई चल रही है, जिस तरह से एक के बाद एक खुलासे इस पूरे मामले में हो रहे हैं, वो साफ तौर पर यह बता रही हैं कि ये दरअसल एक साजिश के तहत दिल्ली में दंगे कराए गए, जिसमें aam aadmi party के पार्षद Tahir Hussain शामिल थे और वही मुख्य आरोपी हैं। दूसरी ओर आपको बता दें, जो कोर्ट में ईडी की ओर से तर्क दिया गया उसमें कहा गया कि ताहिर हुसैन द्वारा कथित रूप से इस्तेमाल किए गए बैंक खाते पीएमएलए की धारा आठ पाँच के अर्थ में संपत्ति होंगे और ईडी की ओर से ये कहा गया कि ऐसी संपत्ति भी जब्त की जा सकती है। ईडी ने यह भी प्रस्तुत किया कि दंगों को वित्त पोषित करने के लिए कथित साजिश थी जिसमें फर्जी बिल तैयार किए गए, बाद में अपराध करने के लिए अलग-अलग व्यक्ति को नगद जो है पैसा वो दिया गया। ये भी तर्क दिया गया कि ये दिखाने के लिए पर्याप्त सामग्री है कि दंगों को निधि देने के लिए बड़ी साजिश को आगे बढ़ाने के लिए संपत्ति और अपराध की आय का उपयोग किया गया। यानी किस तरह से दिल्ली दंगों को रचने के लिए, ये पूरी साजिश रचने के लिए जो तमाम लोगों का इस्तेमाल किया गया, उन्हें नगद में पैसा बांटा गया। सिर्फ इतना ही नहीं, संपत्ति और अपराध की आय का इस्तेमाल भी किया गया, ये भी खुलासा ईडी की ओर से किया गया है। तो ईडी के मुताबिक हुसैन ने कुछ कंपनियों के खाते से मैसर्स प्रभाव विज्ञापन private limited, M S essence Celcom private limited और messrs Saur global service private limited से अपने सहयोगियों के साथ धोखाधड़ी से पैसे निकालने की साजिश रची। आपको बता दें, खुलासा ईडी की ओर से यह भी किया गया है कि उसने नकली बिलों पर फर्जी ऑपरेटर के साथ दुर्भावनापूर्ण लेन देन के माध्यम से पैसे निकाले। ईडी का मामला यह है कि वो काले धन का अंतिम लाभार्थी है और फरवरी 2020 में उत्तर पूर्वी दिल्ली में हुए दंगों के दौरान इसका इस्तेमाल किया गया है। यानी कुल मिलाकर एक तरफ जिसे aam aadmi party clean chit दे रही है, ये कहकर लगातार टाला जा रहा है मामले को कि दरअसल BJP इस पूरे मामले में जो है ताहिर हुसैन को फंसाने का काम कर रही है। लेकिन दिल्ली दंगों के आरोपी ताहिर हुसैन जब से आ, पुलिस की गिरफ्त में है, लगातार जो जांच उनके खिलाफ चल रही है, जो खुलासे कोर्ट में हो रहे हैं, जो एजेंसी लगातार कोर्ट में सबूत सौंप रही है, उसमें लगातार ये खुलासे हुए हैं कि ताहिर हुसैन ने एक बड़ी साजिश दिल्ली दंगों की रची थी जिसमें हिंदुओं को टारगेट करना उनका मकसद था। ये बड़ी बात हाल ही में कोर्ट में कही गई है। तो कुल मिलाकर ताहिर हुसैन के लिए मुश्किलें कम नहीं हो रही है, क्योंकि एक तरफ जमानत नहीं मिली है तो दूसरी तरफ मनी लॉन्ड्रिंग मामले में जो आरोप उन पर तय हुए हैं उसमें अदालत ने ये बात मानी है कि ताहिर हुसैन का मुख्य जो उद्देश्य था वो दिल्ली में हिंदुओं को नुकसान पहुंचाना था। साथ ही कोर्ट ने कहा कि अजय गोस्वामी से जुड़े मामले में आईपीसी की धारा 505, 307, 120 बी और साथ ही एक के तहत Tahir Hussain, शाह आलम, नाजिम कासिम और लियाकत पर मुकदमा चलाया जा सकता है। अदालत ने यह भी उस वक्त कहा कि Tahir Hussain, शाह आलम, नाजिम कासिम, रियासत और लियाकत दूसरों को हिंदुओं को सबक सिखाने के लिए उकसा रहे थे और अदालत पूर्वोत्तर दिल्ली में ईडी द्वारा दर्ज मामले की सुनवाई कर रही थी, जिस दौरान ये तमाम बातें कोर्ट की तरफ से कही गई। इस दंगे में तिरपन लोग मारे गए थे और 700 लोग करीब घायल हुए थे। दिल्ली में ये सांप्रदायिक दंगा हुआ था। आपको बता दें, दिल्ली में नागरिकता कानून के समर्थक और साथ ही प्रदर्शनकारियों के बीच ये दंगा हुआ था। एक भयंकर उत्पात राजधानी दिल्ली के कई इलाकों में देखने को मिला था और किस तरह से ये साजिश रची गई थी ये बार-बार देखने को मिला है। जब ईडी की ओर से बाकायदा कोर्ट में सबूत पेश किए गए हैं, तमाम गवाह इस पूरे मामले में सामने आए हैं। आपको ये बता दें कि 25 फरवरी को दंगे में घायल अजय गोस्वामी के एक रिश्तेदार ने दयालपुर पुलिस स्टेशन पहुंचकर शिकायत दर्ज कराई थी, जिसमें कहा गया था कि अजय को दंगे में गोली मारी गई और उसका अस्पताल में इलाज चल रहा है। एएसआई विजयंत कुमार ने अस्पताल पहुंचकर घायल के बयान लिए थे और ये पूरा केस दर्ज किया गया था और उसके बाद से ये पूरा केस चल रहा है, जिसमें लगातार सुनवाई भी हो रही है और इस तरह से एक के बाद एक खुलासे हो रहे हैं। जो आरोप Tahir Hussain पर तय किए गए हैं, यानी हिंदुओं को टारगेट करना उनका मकसद था, इन आरोपों के खिलाफ ही वो कोर्ट पहुंचे। दिल्ली हाई कोर्ट में याचिका दायर कर इस पूरे फैसले को चुनौती दी गई थी, लेकिन अब दिल्ली हाई कोर्ट ने उनकी इस याचिका को खारिज कर दिया है। आपको ये बता दें कि aam aadmi party से Tahir Hussain का खास नाता रहा है। Tahir Hussain साल 2017 के MCD चुनाव में aam aadmi party के टिकट पर चुनाव जीता था। फरवरी 2020 में नागरिकता संशोधन कानून के विरोध में सांप्रदायिक दंगों के मामले में Tahir Hussain का नाम बतौर साजिशकर्ता सामने आया था। इसके बाद aam aadmi party ने Tahir Hussain को पार्टी से निष्कासित कर दिया था। वहीं पूर्वी दिल्ली नगर निगम ने 20 अगस्त 2020 को ताहिर की सदस्यता भी रद्द कर दी थी, लेकिन जब ये दंगा हुआ Tahir Hussain को आरोपी पाया गया। जब उनकी गिरफ्तारी हुई उस वक्त पूरी की पूरी aam aadmi party Tahir Hussain का बचाव कर रही थी, लेकिन ये वही Tahir Hussain हैं जो कि दिल्ली दंगों में सबसे बड़ा साजिश करता है और जाहिर तौर पर एजेंसी की ओर से जो कोर्ट में सबूत रखे गए हैं उसमें भी ये माना गया है कि दरअसल जो मुख्य उद्देश्य Tahir Hussain और उनके सहयोगियों का था वो यही था कि हिंदुओं को टारगेट किया जाए और लगातार लोगों के मन में भी यही जहर घोला जा रहा था कि हिंदुओं को टारगेट करना ही उनका मकसद है और इसी के तहत इन दिल्ली दंगों को अंजाम दिया गया था। फिलहाल Tahir Hussain और aam aadmi party को बड़ा झटका लगा है, क्योंकि Tahir Hussain की इस याचिका को दिल्ली हाई कोर्ट ने खारिज कर दिया है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।